Himachal Pradesh के kangra जिला के बेटे Lance Naik Vikas Chaudhary को शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया है। dehra उपमंडल की खबली पंचायत के Mariari गांव के निवासी नायक Vikas Chaudhary को अदम्य साहस और रण कौशल दिखाने के लिए Shaurya Chakra से सम्मानित किया गया। दिल्ली स्थित राष्ट्रपति भवन में 9 मई को हुए समारोह के दौरान राष्ट्रपति Draupadi Murmu ने Vikas Chaudhary को ये पदक प्रदान किया। विकास को ये सम्मान गत वर्ष जम्मू कश्मीर के Anantnag में हुई मुठभेड़ के दौरान आतंकी को ढेर करने के लिए दिया गया है। राष्ट्रपति के हाथों सम्मानित होने के बाद Lance Naik Vikas Chaudhary गुरुवार को घर पहुंचे तो उनका जोरदार स्वागत किया गया। गांव में खुशी का माहौल है और विकास को बधाइयां देने वालों का तांता लगा हुआ है। विकास के सम्मान में पंचायत में एक कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाएगा। 6 मई 2022 को Anantnag जिला के एक गांव के जंगल में आतंकवादियों के छिपे होने की सूचना मिली। वरिष्ठ अधिकारियों ने Lance Naik Vikas Chaudhary को आतंकवाद रोधी अभियान की अगुवाई करने के निर्देश देते हुए तुरंत वहां के लिए रवाना होने को कहा। वो करीब तीन घंटे पैदल चलकर जंगल में पहुंचे। साथियों के साथ घेराबंदी में लग गए। एक आतंकवादी ने शिलाखंडों की आड़ में दल पर फायरिंग शुरू कर दी। विकास ने अपनी व्यक्तिगत सुरक्षा की परवाह किए बिना अदम्य साहस और उत्कृष्ट फायरिंग क्षमता का परिचय देते हुए रेंगते हुए बेहतर स्थिति ली और बुद्धिमत्ता और रण कौशलता से उन्होंने साथी की मदद से आतंकवादियों पर धावा बोल दिया। एक खूंखार आतंकवादी अशरफ मौलवी को मार गिराया। उचित रणकौशल और अतुलनीय वीरता दर्शाने के लिए Lance Naik Vikas Chaudhary को शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया। वो ऐसे कई अभियानों में हिस्सा ले चुके हैं। 28 वर्षीय Vikas Chaudhary 2014 में जे एंड के राइफल्स तीसरी बटालियन दी राष्ट्रीय राइफल्स में भर्ती हुए थे। 2019 से वो जम्मू कश्मीर में तैनात हैं। विकास की जमा दो की पढ़ाई dehra स्थित एक निजी स्कूल में हुई है। 2011 में उन्होंने राजकीय महाविद्यालय ढलियारा में वाणिज्य संकाय में दाखिला लिया। 2014 में अंतिम वर्ष के दौरान उनका चयन सेना में हुआ। इसके बाद उन्होंने इग्नू के माध्यम से स्नातक की। विकास की शादी करीब एक साल पहले हुई है। विकास के पिता राजकुमार भी जे एंड के राइफल्स में रहे हैं। 2003 में सेवानिवृत्ति के बाद उन्होंने डिफेंस सिक्योरिटी कॉर्प्स में सेवाएं दी हैं। विकास के चाचा सुरेंद्र कुमार दो साल पहले सेना से सेवानिवृत्त हुए हैं, जबकि दादा पंजाब पुलिस से सेवानिवृत्त हैं। विकास के पिता ने कहा कि उन्हें खुशी है कि बेटे ने 28 साल की आयु में इतना बड़ा पदक हासिल किया है। ये वीडियो पीआईबी की वेबसाइट से लिया गया है। himachal और देश दुनिया से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए ewn24 news, choice of himachal के साथ।